दोस्तों, बहुत बारी हमारे पास डेटा होता है जो कि अनस्ट्रक्चर फॉर्मेट में होता है, आपको उसे स्ट्रक्चर फॉर्मेट में लेके आना है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, लेट्स टेक एन एग्जांपल, आपकी बहुत सारी इनकम आई है, उसके लिए आपको एक application डाउनलोड करनी पड़ेगी, उसमें सारे इनकम लिखने पड़ेंगे। आपके बहुत सारे एक्सपेंसेस हुए हैं, उसके लिए आपको एक और application डाउनलोड करनी पड़ेगी, उसमें एक्सपेंसेस लिखने पड़ेंगे। उसके बाद आपको जैसे आपने घर में कोई शादी या कोई पार्टी अरेंज करी है, उनके गेस्ट लिस्ट बनानी है, उसके लिए आपको एक और application लिखनी पड़ेगी। क्यों ना हम कोई ऐसी application देखें जो हम एक बार ही इंस्टॉल करें और सारा का सारा डेटा उसमें स्टोर हो जाए। जी हाँ, आज मैं बात कर रहा हूँ lio application के बारे में। बहुत ही ज़बरदस्त application है। एक और चीज़, ये इंडियन बेस्ड application है, ये इंडिया में बनी हुई application है और बहुत ही तेज़ चलती है। तो चलिए lio application को अपने प्ले स्टोर से इंस्टॉल करते हैं और उसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं। तो मैं आ गया अपने फ़ोन स्क्रीन में। फ़ोन स्क्रीन में हमें क्लिक करना है अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में सीधा ऊपर सर्च में आप lio लिख दीजिए। सबसे पहली application पॉपअप होके आएगी lio एक्सेल बिजनेस नोट, और आपको इसे इंस्टॉल करना है। जैसे आप इसे इंस्टॉल करेंगे, इन द मीन वाइल जब तक ये इंस्टॉल होता है, छोटी सी application है 23 एमबी की, तब तक हम इसके बारे में खूबियां देख लेते हैं। सबसे पहले तो आप देखिए ये 4.4 की रेटिंग में मिली हुई है। दैट मीन्स अगर किसी भी application को 4 के ऊपर रेटिंग मिलती है तो बहुत ही यूजफुल और बहुत ही ज़बरदस्त application में से एक होती है, और इसको 4.4 की रेटिंग मिली है। सेकेंडली मैं आपको बता दूं, ये इंडियन बेस्ड application है, इंडिया की application है, इसे किसी भी फॉरेन डेवलपर्स ने नहीं बनाया है, ये इंडियन बेस्ड डेवलपर्स ने ये application बनाई है। तो हमारा भारत महान और हम यही application इंस्टॉल करेंगे। थर्डली थोड़े से आगे आ जाते हैं, इसके डाउनलोड्स देख लेते हैं। अब आप देखिए इसमें वन प्लस मिलियन डाउनलोड्स हैं, दैट मीन्स एक मिलियन यूजर्स इस application को यूज कर रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं कितना यूजफुल application होगा ये। ओके, तो अब हमारा ये application आप देख सकते हैं इंस्टॉल हो गया है। तो जैसे ही आपकी application ओपन होगी, यहाँ पे आपको 10 लैंग्वेजेस, ये भी एक प्लस पॉइंट है कि आप जो भी लैंग्वेज में इस application को यूज करना चाहो आप यूज कर सकते हो। आपको हिंदी अच्छी लगती है, मराठी अच्छी लगती है, इंग्लिश अच्छी लगती है, जो भी अच्छी लगती है आप उसमें इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे 10 लैंग्वेजेस हैं, तो आप इसमें से कोई भी लैंग्वेज ले लो। मैं यूज करता हूँ इंग्लिश, इंग्लिश में क्लिक करता हूँ। अब ये बोलता है आपको अपने गूगल से साइन इन करना है, बट उससे पहले हम थोड़ा नीचे देख लेते हैं। Trusted 10 lakh customers, that means इस application के ऊपर ऑलरेडी 10 लाख कस्टमर ट्रस्ट करते हैं। तो ये हमारे लिए बहुत यूजफुल application है। मैं सिंपल गूगल से पहले से गूगल में क्लिक करता हूं और अपने अकाउंट से जो भी मेरा ईमेल आईडी है मैं उससे साइन इन कर लेता हूं। दो मिनट लेगा ये साइन इन होने में, और ये देखिए ये आपकी application बस स्टार्ट होने वाली है और ये रही आपकी application का फ्रंट पेज। तो जैसे ही हमारी application आ जाती है, सबसे पहले हम इस application के बारे में थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे और फिर देखते हैं क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे अगर मुझे कोई फाइल, मुझे खुद की कोई फाइल बनानी है तो वो मैं कैसे बना सकता हूँ। मैंने न्यू फाइल में क्लिक किया, इसका डॉक्यूमेंट में हमने कुछ भी नेम लिख दिया, let's take, uh, first, first document लिख दिया और मैंने क्रिएट फाइल कर दिया। अब देखिए ये एक्सेल फॉर्मेट में आपके पास ओपन हो गई है। अब आप इसमें कोई भी अपना डेटा या कुछ भी आपके इनकम है, एक्सपेंसेस है, यहाँ पे लिख सकते हो। ये आपका सबसे पहला प्री बिल्ड हो गया। अब आप चाहो तो इसे सेव भी कर सकते हो, नहीं तो डिलीट भी कर सकते हो। सेव करने के लिए आपको क्या करना है, ऊपर आपका बैक ऑप्शन है, जैसे आप बैक में क्लिक करोगे और यहाँ पे आप देख सकते हो फोन में कि ऑलरेडी आपका फर्स्ट डॉक्यूमेंट सेव हो चुका है। अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट जो आपने सेव कर दिया और वो आपको नहीं चाहिए तो इस थ्री डॉट्स में क्लिक कर देना, सबसे नीचे आता है रिमूव फाइल, आप इसे डिलीट फाइल कर देना और डिलीट, दैट्स इट। ये डॉक्यूमेंट जो आपको नहीं चाहिए वो डिलीट हो गई है। एक और बेनिफिट बता दूं, ये आपकी क्लाउड बेस्ड application है। दैट मीन्स आप इसमें कुछ भी काम करते हो, अपने एक फोन में कोई भी काम करते हो, वो अगर आपका फोन में कोई भी एरर आ जाता है या तो कुछ भी खराबी आ जाती है, आप या आप वो फोन यूज नहीं कर पा रहे, उस application का जितना भी डेटा होगा वो क्लाउड में जाके सेव हो गया है। दैट मीन्स आपके फोन में वो स्टोर नहीं है, वो क्लाउड में स्टोर है। अब आप किसी भी और फोन में ये application डालोगे तो आपका सारा क्लाउड का डेटा ऑटोमेटिकली आपकी ईमेल आईडी के थ्रू फेच हो जाएगा और आप वहीं से अपना काम स्टार्ट कर सकते हो। तो ये हमने देख लिया पहला, हम अपनी न्यू फाइल्स कैसे बना सकते हैं। लेट्स टेक आपके पास कोई एक्सेल है जो आप इंपोर्ट करना चाहते हो। मैं करके दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने एक्सेल में क्लिक किया, चूज फ्रॉम मोबाइल, मैंने मोबाइल किया और यहाँ पे मेरे पास Excel file है एक, जो कि ये रही, मुझे दिख रही है, प्रोजेक्ट कंटेंट। मैंने इसमें क्लिक किया और ये बोलता है आपको क्या-क्या लेके आना है। इंक्लूड एम्प्टी रोज, हमें एम्प्टी रोज नहीं चाहिए। सेकंड बोलता है use first row as a header, मतलब जो आपका फर्स्ट रो होगा उसको ऑटोमेटिकली हेडर में भी कन्वर्ट कर देगा। तो आपको इसको सिलेक्ट करना है, इंपोर्ट करना है, दैट्स ऑल। और ये देखिए मेरी वो पूरी की पूरी Excel file यहाँ पे आ गई है। उस Excel file में हो सकता है मेरा छोटा ही डेटा हो, तो यहाँ पे आप डेटा देख सकते हैं। इसको आपको सेव करना है, सिंपल बैक में क्लिक करना है और ये मेरी Excel file भी सेव हो गई है। अब नीचे आप देख सकते हैं माय डॉक्यूमेंट, टेम्पलेट, वीडियो और प्रोफाइल। अब ये जो है ये सारे चीजें जो भी आप सेव करोगे वो आपको माय डॉक्यूमेंट्स के अंदर दिखेगा। आप टेम्पलेट में क्लिक करिए तो आपके पास वो सारे के सारे प्री बिल्ट टेम्पलेट्स आ जाएंगे। और एक और खूबी बता दूं इस application की, इसमें आपको 20 प्लस कैटेगरीज में 60 प्लस प्री बिल्ट टेम्पलेट्स मिलते हैं। दैट मींस आप जो सोच सकते हो उसका टेम्पलेट ऑलरेडी इसमें क्रिएटेड है, आप उसे बेझिझक बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूज भी कर सकते हो। लेट्स टेक हम दो तीन टेम्पलेट यूज कर लेते हैं। सबसे पहले मैं बताता हूं, मेरी एक शॉप है, उसमें मुझे इनकम, एक्सपेंस, ये सारा एक्सपेंडिचर एक फाइल में मेंटेन करना है। अब यहाँ पे देखिए कैश रजिस्टर, उधार register, income, expense, daily spend register, कुछ भी आप नोट डाउन कर सकते हो। सबसे पहले मैं करता हूं कैश रजिस्टर में क्लिक।
जैसे मैंने कैश रजिस्टर में क्लिक किया, इसने बता दिया कुछ ऐसा टेम्पलेट है, आप देख पा रहे हो। मैंने ये बोला हाँ जी ये टेम्पलेट मुझे यूज़ करना है, और इसे यूज़ दिस टेम्पलेट कर दिया। जैसे आपने यूज़ दिस टेम्पलेट किया, अब देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे लिखता हूँ मेरा इन कैश आया है आज, जो भी डेट है मैं लिखता हूँ टेन थाउजेंड का मेरा इन कैश आया है, बैलेंस मेरा टेन थाउजेंड दिखा देगा और ये आज की, यहाँ पे आज की डेट भी आ गई है। मेरा सारे का सारा डेटा सेव हो गया है। आपको अगर रिमार्क्स देने हैं आप यहाँ पे रिमार्क्स दे सकते हो, नहीं देने तो इट्स ओके। अब आप चाहिए जैसे अगले दिन मेरी एक्सपेंस हो रही है या आज ही के दिन मेरा दस हज़ार की इनकम हुई, साथ ही साथ मेरे तीन हज़ार रुपए का एक्सपेंस हो गया। मैं ड्रॉप डाउन में क्लिक करता हूँ, आउट कैश लिखता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ थ्री थाउजेंड रुपीज और ये देखिए इसने ऑटोमेटिकली कैलकुलेट कर दिया और ऊपर आपका टोटल अवेलेबल कैश दिखा दिया, है ना इंटरेस्टिंग। अब ये वाला चीज आपको सेव करनी है, ये टेम्पलेट आपको सेव करना है। सिंपल, यहाँ पे जो एरो बटन है उसमें क्लिक कर दीजिए, कैश रजिस्टर के नाम से सेव करना है या कोई और नेम करना है, जो भी आप करना चाहें। अभी के लिए मैं कैश रजिस्टर के नेम से कर देता हूँ और डन। और ये मेरा टेम्पलेट सेव हो गया। आपको टेम्पलेट देखना है तो आपको माय डॉक्यूमेंट्स में आना पड़ेगा। माय डॉक्यूमेंट्स में आप यहाँ पे देखिए कैश रजिस्टर का टेम्पलेट सेव हो चुका है। चलिए और भी टेम्पलेट्स देख लेते हैं। अब अगर आप रोज अपने ऑफिस जाते हैं टैक्सी में, उसका आपको एक फाइल मेंटेन करनी है। आपको टैक्सी एंड ट्रांसपोर्ट में क्लिक करना है, ट्रिप रजिस्टर में क्लिक करना है। ये देखिए ये ट्रिप रजिस्टर लिखा हुआ है, मैं यूज दिस टेम्पलेट करता हूं और पिकअप, पिकअप मेरा कहां से हुआ है, मेरा हुआ है दिल्ली से। ड्रॉप मेरा कहां पे होना है, ड्रॉप होना है मेरा गुड़गांव, ठीक है। अमाउंट कितना लगा, अमाउंट लगा मेरा आज के डेट में पाँच सौ। और आप पेमेंट किसके थ्रू करोगे, मैं ऑनलाइन पेमेंट करना चाहता हूं तो ऑनलाइन। तो ये देखिए ये पूरा हो गया, टाइम आ गया, ऑटोमेटिकली डेट आ जाता है। अब आप इसे सेव कर दो और डन। तो आज की डेट में जो भी आपका एक्सपेंस हुआ है टैक्सी के थ्रू वो भी आप बना चुके हैं। आप माय डॉक्यूमेंट में जाके देखिए तीन रजिस्टर आपने बना लिए। ओके, एक और टेम्पलेट देख लेते हैं। लेट्स टेक आपकी वेडिंग है, या आप कोई वेडिंग अरेंज करवाते हो या पार्टी अरेंज करवाते हो, तो आप यहाँ पे गेस्ट लिस्ट देखना चाहते हो। अब ये देखिए हमारे पास प्री बिल्ट है, ऑलरेडी गेस्ट लिस्ट है यहाँ पे कि गेस्ट का नेम क्या है। ओके, ये रहा गेस्ट का नेम, उनका मोबाइल नंबर क्या है, ये रहा मोबाइल नंबर, कितने फैमिली मेंबर्स हैं उनके, चार है। इन्विटेशन आप लोगों ने सेंड कर दिया, येस या नो, तो यहाँ से आप टोगल बटन से उसे चूज कर सकते हैं और नोट अगर आपको कुछ भी देना है तो कर सकते हैं। तो अगर आपको ये टेम्पलेट यूज करना है, यूज दिस टेम्पलेट, और ये टेम्पलेट आ गया है। गेस्ट का नेम मैं दे देता हूँ सोहन। आपको मोबाइल नंबर देने की जरूरत नहीं है, आपके कॉन्टैक्ट से ही पिक कर लेगा। आपके ऑलरेडी मोबाइल नंबर अगर आपके पास है, नंबर ऑफ पीपल कितने हैं और सब चीज़ होने के बाद आपको बैक करना है और डन करना है। और ये गेस्ट लिस्ट भी आपकी सेव हो गई। डॉक्यूमेंट में आके देखिए तो ये हमारे चार कैश रजिस्टर्ड सेव हो चुके हैं।
ओके, अब नीचे आइए, आप यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें और भी हैं, जैसे आप टीचर हैं या आप स्कूल में पढ़ाते हैं या आप स्टूडेंट हैं, उनका कोई भी आप एक्सपेंस या कुछ भी इनकम होती है वो सेव करना चाहें तो यहाँ पे कर सकते हैं। आप अपार्टमेंट में रहते हैं, लेट्स टेक अपार्टमेंट में क्लिक करते हैं, आपकी मेंटेनेंस जाती है हर महीने की, आपने मेंटेनेंस में क्लिक किया, यहाँ पे ये देखिए प्री बिल्ड टेम्पलेट है, फ्लैट नंबर क्या है, मेंटेनेंस किसने दी है किसने नहीं दी, सारे का सारे यहाँ पे रजिस्टर में सेव हो जाएगा। आपको यूज़ करना है सिंपल यूज़ दिस टेम्पलेट करिए और बैक बटन करिए और ये सेव। आप कोई इंश्योरेंस एजेंट है उसको भी आप सेव करना चाहें, यहाँ पे इंश्योरेंस एजेंट पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आप जो भी डिटेल भरना चाहें यहाँ भर सकते हैं। ये बहुत ही यूजफुल application में से एक है। ऐसे ही आपको जो भी टेम्पलेट पसंद आए आप वो डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें एक और खूबी है, एक टेम्पलेट आप यूज कर रहे हैं, वो टेम्पलेट आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना चाहते हैं ताकि वो भी इसमें Edit कर पाए या आपके फैमिली मेंबर इसमें Edit कर पाए। तो उसके लिए क्या करना है, गेस्ट लिस्ट को मैंने ओपन किया, यहाँ पे ऊपर शेयर का ऑप्शन है, आप शेयर कर दीजिए। ऐड पार्टिसिपेंट भी कर सकते हैं आप, इसमें ऐड कर दीजिए, वो भी आपके साथ Edit कर पाएंगे। तो बहुत ही बेहतरीन चीज़ों में से एक है, बहुत ही बेहतरीन application में से एक है, आप इसे यूज़ ज़रूर करना। और इसमें आप डेली की अपनी टू डू लिस्ट भी बना सकते हैं, जो जो आपके काम हैं, जो आपको करना है, उनकी आप टू डू लिस्ट भी बना सकते हैं। इसमें बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं, जो भी आपको पसंद आए आप इनको यूज़ कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, अपने कमेंट देना मत भूलना और इस application को इंस्टॉल करके यूज जरूर करना, क्योंकि ये एक्सेल बेस्ड application है, बहुत ही रेयर केसेस में आपको एक्सेल बेस्ड applications मिलती है। तो यूज जरूर करना, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, और अपने कमेंट्स देना ये application आपको कैसे लगी।